भोजपुर की रामपूर मिलकी गाउं की ग्रामिडों ने बिहार सरकार के ITCEL सूचना एवन प्रध्योगी की मंत्री का भवि स्वागत किया उसके बाद उन्हें अपनी समस्याओं से अफगत कराया तथा मंत्री जी ने समस्याओं का निदान करने का आश्वाशन दिया और अनेक मुद्दों पर बात की वही मुहमद जुल्फिकार अली ने अपनी बात भी रखी शेशी भूशन सिंग की रिपोर्ट इंडिया गटबंदन की बैटक होई और उसमें निकिसमार को तरकिनार करा गिया साथ में साम को जिस तरह प्रेश वारता को उसमें लानु जी और इंडिया गटबंदन में दरार पड़ चुकी है ना ऐसा कुछ नहीं है कोई बात होती तो सामने आती पिछला बार भी आप देख लिजिए पिछला बार भी इंडिया की गटबंदन होई सब लों का अलग-अलग प्रोग्राम रहता है और प्रेश कंफिरेंस जॉइंट हो इसा फुरी होता है कोई भी एक आदमी इंडिया गटबंदन का कोई भी लीडर अपनी बात रख दे वही बात सामने आती है ऐसा नहीं है कि प्रेश कंफिरेंस में सभी लीडरों को रहना ज़रूरी है और जिस तरह से देखा जा रहा था कि नितिश कुमार काफी उत्साहित नजर आ रहे थे लेकिन खड़गे जी का नाम वहां पर प्रमोट किया गया उसके बाद जिससे उन्होंने प्रेश वार्ता कि प्रेश वार्ता के पहले लालु जी वहां से चले गया फिर नितिश जी कुछ नहीं है कि मैंनिय मुक मंत्री जी तो ही अधरनी नितिश कुमार जी ही इंडिया गठवंदन का निव रखे हैं लोगों को एक जूट करने का काम किया है और इनका मांसा है इनकी मांसा है कि बीजेपी भाजपा को कैसे किन से दखल बेदखल किया जाए यह मांसा है ऐस तो इस तरह की कोई बात नहीं है के आप बस्ति का लोग चुलelines का उपर उटने का कोई विवस्तान नहीं है प्रमान्जरी जीन क्या शॉपसंदिया मर्दी बोले का संग्यान में या है इसके बारे में हम बात करें या उपर क्या उम्मीत लग रहा है क्या आप लोग के से तरीके स्वागत भी किये और शवागत के बाद अपने समस्या को रखा समधान हो पाएगा अपकर तो आगे जुलुफकार अली एम्डी जुलुफकार अली